नमस्ते और आपका स्वागत है एक और करंट एनर्जी चेक इन में। और यहाँ पे मैं twin flame की आज रीडिंग करने वाली हूँ कि आपका पार्टनर आपके बारे में क्या सोच रहा है। ठीक है, क्या उनकी करंट फीलिंग है, क्या वो सोच रहे हैं, क्या नहीं भी सोच रहे हैं, उनका फैसला क्या होगा। ठीक है, मैं ये यहाँ पे देखने वाली हूँ। आपका डीएम आपके बारे में क्या सोच रहा है। पहले तो आप देख लिए देख लीजिए कि आप दोनों ही स्पिरिचुअल हैं, क्योंकि यहाँ पे कार्ड मुझे बहुत अलग मिल गए हैं। अरे मैंने अभी देखा है यहाँ पे लवर का कार्ड भी मिला है। आप, आपका जो पार्टनर है आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। और मैं ये आज मैंने ये नहीं चेक किया कि उनकी पर्सनल ज़िंदगी में क्या चल रहा है। आज मैंने ये चेक नहीं किया कि उनके दिल में क्या है, उनके दिमाग में क्या है। आज मैं डायरेक्ट आपके लिए यही मैसेज ले रही हूँ कि वो आपके बारे में क्या सोच रहा है। तो देखिए, आपका जो पार्टनर है वो आपके बारे में एक प्योर एनर्जी रखता है अपने अंदर, ठीक है। उनके अंदर आपके लिए कोई जो है गलत जो है फीलिंग या थॉट उनके अंदर बिल्कुल नहीं है आपको लेके। वो आपका पहले तो आपका दिल से वो जो है भला चाहते हैं, दिल से जो है आपसे प्यार करते हैं, ऐसा क्योंकि hierophant card, high priestess card जो है एक साथ आना, इसका जो मतलब है उस इस इंसान के दिल में आपके लिए बहुत ज़्यादा जो है पहले तो सच्चाई बहुत है कि इस प्यार में इस इंसान ने आपके जो साथ सच्चाई है वो यही जानता है और ये आप नहीं जानते इस बात को, ऐसा ये सोच रहा है। लेकिन जबकि आपको भी ये पता है जितनी सच्चाई आपके अंदर है इस रिलेशनशिप को लेके उतनी ही इसके अंदर है। लेकिन क्या हो सकता है कि ये जो इंसान है हायरोफेंट कार्ड यानी कि एक शादीशुदा इंसान है ये, ठीक है, इसके बच्चे हो सकते हैं, ये परिवार में फंसा हो सकता है, कोई ऐसी परिवार है जो बहुत ज़्यादा मतलब कि पैसों के लिए काम को लेके या कुछ चाहिए, हर टाइम कुछ ना कुछ चाहिए, तो ये वाली एनर्जी है इसकी। तो अभी ये आपको इस एनर्जी में देख रहा है क्योंकि नाइन ऑफ पेंटिकल रिवर्स, तो जो रिवर्स कार्ड के जो है बहुत अलग मतलब होते हैं, ठीक है। तो ये इंसान सोच रहा है ना, आपने जो है अपने आप पे ध्यान तो आप दे रही हैं, कहीं ना कहीं ये समझ रहा है उस बात को कि आप जो ध्यान आप अपने आप पे देती थी तो वो ध्यान आप नहीं दे पा रही हैं अपने ऊपर। ये इंसान समझ रहा है। ये इंसान आपको मैसेज कर सकता है, कोई सॉन्ग सेंड कर सकता है, कोई शायरी सेंड कर सकता है आपको। हो सकता है कुछ लोगों के साथ फ़ोन पे बात हो जाए, ठीक है, क्योंकि ये ऐसा इसलिए करेगा कि आप इसको जो है छोड़ ना दें, इसके मन में ये डर बैठने वाला है। और ये दोस्तों के साथ जो है बातें करना चाहता है आपको लेके खुल के, जजमेंट कार्ड और थ्री ऑफ कप्स कार्ड, और जो है थर्ड पार्टी जो है है यहाँ पे बहुत सी जगह पे मैंने बोला जैसे कि शादीशुदा है ये, ठीक है। तो ये जो है दोस्तों के साथ भी थर्ड पार्टी के साथ आपकी बातें जो है जो है पहले किया करता था, लेकिन अब क्या है, इस इंसान ने जो है भगवान के साथ जज करना शुरू कर दिया है कि डिवाइन फेमनाइन जो है ये जिनसे, क्योंकि इस कार्ड से मुझे बहुत चैनलिंग आ रही है, क्योंकि इस इंसान की हीलिंग ही आपके साथ होती है, है ना। इस इंसान का जो सब्र है वो आप हैं, आप पे सब कुछ ख़त्म हो जाता है इस इंसान का कि लवर कार्ड, लवर कार्ड यानी कि रिलेशनशिप में ये जो आना और प्यार का कप इनके अंदर से जो भर के बाहर आता है वो आपके साथ है, ठीक है। ये वाली एनर्जी है। हायरोफेंट कार्ड को अगर हम चेक करें तो सिर्फ वहाँ पे अटैचमेंट है, जो थर्ड पार्टी है, जो भी है थर्ड पार्टी, तो वहाँ पे सिर्फ अटैचमेंट है। एक पेंटिकल को जो है लेके ये औरत बैठी हुई है जो कि आपके डीएम है, सिर्फ पकड़ा हुआ है। जैसा कि मैंने इससे ही कह दिया था कि पैसों को लेके हो सकती है एनर्जी, तो यहाँ पे भी यही एनर्जी निकल के आई है, पैसों को लेके ही हो सकती है। लेकिन यहाँ पे तो क्लियर मैसेज मिल रहा है कि अटैचमेंट है, ठीक है। उतना ज़्यादा प्यार व्यार नहीं है। प्यार यहाँ पे लवर कार्ड जो है आपके लिए एनर्जी है। हैरोफेंट कार्ड मैंने अलग से चेक किया है कि हैरोफेंट के साथ जो है ये थर्ड पार्टी के साथ क्या फीलिंग थी वो मैंने आपको बताई, ठीक है। लेकिन प्यार जो है वो फील जो कप है प्यार का वो आपके लिए है। आपके लिए ये इंसान इतना परेशान है, तड़फ रहा है जैसे आप तड़फ रहे हैं। आप जानते हैं ये तड़फ क्या होती है प्यार में। ब्रेकअप के जो टाइम होता है उसमें इंसान किस तरह से अपने आप को संभालता है, वही समय है इस इंसान का। और ये इंसान बहुत ज़्यादा अभी आपको जो है विश्वास करना होगा इस रीडिंग पे, ठीक है, क्लेम भी करना होगा। और विश्वास इसलिए नहीं कि ये परेशान है, इसकी आपको इस प्यार को समझना भी होगा, इसलिए कह रही हूँ कि इसको क्लेम करो, क्योंकि हर टाइम इंसान जब दुखी है तो आपको जो है जो है सही नहीं, आपको खुशी नहीं होनी चाहिए उस चीज़ की, क्योंकि आप समझो इसको कि ये परेशान क्यों है, है ना। और आपको खुश उतना होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कोई इंसान परेशान है वो आपको लेके परेशान है, तो आपको अंदर से जो है अपने अंदर जुड़ने की ज़रूरत है। देखिए कि प्यार कितना है उसको आपके साथ, तो आप उसको जो है दिल से प्यार भेज सकते हैं, ठीक है। ऐसा करेंगे तो इसको बहुत ज़्यादा अंदर से शांति मिलेगी, ठीक है। ये एनर्जी है आपके पार्टनर की, आपके लिए यही सोच है इस इंसान की, ठीक है। और अभी मैं चेक ज़रूर करूँगी कि उसके दिल और दिमाग में क्या है, ठीक है। और मैं ये भी चेक करूँगी कि वो रात को जो है क्या सोच रहा है, क्या सोचता है, ये भी चेक करके दूँगी। ये मैं देख लेती हूँ भगवान आप दोनों के रिलेशनशिप के लिए क्या कहना चाहते हैं, ठीक है। कमाल है। फोर ऑफ वैंस एक ऐसा कार्ड है, यूनियन का कार्ड है, जो है ट्विन फ्लेम जर्नी को लेके कार्ड है, ठीक है। यहाँ पे तो ये जो कार्ड मुझे बता रहा है कि इस इंसान ने आपके साथ एक होने का फैसला जो है बाहरी तौर पे नहीं, एक अंदरूनी तौर पे ये कर चुका है कि इसे साथ रहना है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे एक जो है, मुझे यहाँ पे इस टाइम पैलेस वैलिस की एनर्जी नहीं आ रही है, मुझे यहाँ पे टेम्पल्स की एनर्जी आ रही है, मतलब कि मंदिर की एक एनर्जी आ रही है। तो आप चर्च को मानते हैं या मंदिर को मानते हैं, गुरुद्वारे को मानते हैं, तो उसी तरह से आप ले लीजिए इसको। तो ये जो फोर ऑफ वैंस का जो कार्ड है, तो ये एक मुझे यहाँ पे ये स्पिरिचुअल भी जो है एक भगवान की तरफ जो रास्ता जा रहा है, वहाँ ये एनर्जी मुझे ये वाले मैसेज दे रही है यहाँ से। तो ये इंसान अपने अंदर से ही आपको अपना मान चुका है इस टाइम। और ये जो बातें हैं इस इंसान की, बहुत सारे आपके साथ हो सकती हैं, आपके पार्टनर की भी एनर्जी है ये, आपकी भी है, कि बहुत सारी पुरानी पास्ट की बातें आपको चुभ रही हैं, वही सब कुछ याद आ रहा है, किस तरह से आप मिले थे, किस तरह से आप एक दूसरे के साथ आए थे, कैसे आपने रिलेशनशिप में आगे बढ़े और किस तरह से इतनी बार जो है रिलेशनशिप में जो है ब्रेक जो है ब्रेक लग गया, आगे नहीं बढ़ा, बहुत बार ऐसा हुआ और वही बातें आपके साथ चुभ रही हैं। ये जो है नाइट ऑफ जो है नाइट ऑफ पेंटिकल कार्ड, ठीक है, तो ये वाली एनर्जी है। और इन, इस इंसान को मैंने जैसे कि बोला कि ये इंसान बेचैन है, परेशान है, अपनी फीलिंग किसी से कह नहीं सकता, तो आप जो है इसको मन से, दिल से जो है आप इसको प्यार सेंड कर सकते हैं, ठीक है। ऐसा आप करेंगे तो इसकी हीलिंग होगी ऐसा करने से। और मैं देख लेती हूँ कि इसका जो आपका जो पार्टनर है उसके दिल और दिमाग में आपके लिए क्या है। देखिए, रीडिंग को क्लेम करना और विश्वास करके देखना वो आपकी जिम्मेवारी होती है, ठीक है। हमारा काम क्या है, हम तो रीडिंग करके दे देंगे। और मेरी जो रीडिंग होती है वो रात को ही मैं डालती हूँ करंट फीलिंग पे वीडियो। मैं बहुत जो है अलग ही हूँ, सारा दिन जो है ध्यान में रह के और अपने घर का काम वगैरह करते हुए, ध्यान में जो है भगवान का जाप करते हुए तो मैं रात को रीडिंग करती हूँ। और मुझे उम्मीद है कि ये रीडिंग आपके साथ, जबकि आप पता नहीं कहाँ कहाँ से देख रहे हो, स्पेशल आपके लिए रीडिंग नहीं होती है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि आपके लिए नहीं है, क्योंकि सब देख रहे हैं, सभी के लिए कुछ ना कुछ यहाँ पे ज़रूर निकल के आता है। तो ये रीडिंग यानी कि आपके साथ मैच हो सकती है, और जिनके साथ नहीं होती तो वो कमेंट कर दिया करें, ठीक है। तो आपका जो पार्टनर है दिमाग में क्या चल रहा है उसके, तो यहाँ पे मुझे एक कार्ड मिले हैं, तो यहाँ पे मुझे जो कार्ड है वो इस टाइम आपका ही ध्यान कर रहा है। ध्यान देखिए, ध्यान का कार्ड मुझे आया है। मैंने पूछा टैरो से कि वो क्या सोच रहा है इस टाइम, तो उस वो जो है बिल्कुल आपके ध्यान में ही है। आप जीवा से आपको ही जो है आपके बारे में आपको पुकार रहा है, आपके लिए प्रार्थना कर रहा है, ध्यान उसको जो है हर टाइम आपका ही रहता है, ठीक है।
और उसके पास जितने भी वो हैं घर के, बाहर के जो भी काम हैं, ठीक है, वो उसकी जो है कर्तव्य है, वो उसे करना है। और आपके, जब से आप मिले इसे ये जाग चुका है अपने जीवन में और और ज़्यादा स्पिरिचुअल होता जा रहा है इस टाइम। आपको ही पढ़ रहा है, आपको ही देख रहा है सोशल मीडिया पे या कहीं पे भी देखिए, इसके दिमाग की एनर्जी यही है। और जो बुरा हो गया है पास्ट में, उसको ये जाने देते हुए। और ये बोल रहा है कि ये ये इंसान के दिल और दिमाग में यहाँ पे लिखा हुआ है कि माध्यम, ठीक है, जो भगवान जो है वो कह रहे हैं कि उन्होंने आपको चुना है अपने कार्य के लिए, ठीक है, ये मैसेज है। लेकिन आपके डीएम के लिए जब मैंने एक कार्ड निकाला है तो वो कह रहे हैं कि जो आपका डीएम है वो आपको कह रहा है कि आप उनके लिए द वन हैं, आप उनके लिए जो है बने हैं और उन्होंने आपको ही चुना है। जैसे मैंने अभी इस कार्ड से बोला तो मुझे यहाँ से भी यही मैसेज मिला है, ठीक है, ये वाली एनर्जी है आप लोगों की। बस एक कार्ड और ले लेते हैं और फिर रीडिंग को ख़त्म करते हैं। आप रीडिंग पे कमेंट ज़रूर करना, लाइक करना, आपके साथ मैच हुई है, ऐसा नहीं है कि मैच नहीं होगी, होगी। और आप एक काम और कर लेना, अभी आप दोनों की जो है पीड़ा का समय है और आप दोनों ही इस एनर्जी में हैं, तो इससे बाहर आइए। और बस दूसरा कार्ड नहीं लूँगी, यही सच्चाई है। और मैंने यहाँ पे सच्चाई भी लिखा हुआ है, ठीक है। सच्चाई का सामना कीजिए और अपने ही अंदर अपने डीएम को ढूंढिए। ये मृग लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। जो हिरन होता है वो क्या करता है, और जो उसकी नाभि में जो कस्तूरी होती है उसको ढूंढता है, इधर उधर जंगलों में भागता ही रहता है, क्योंकि उसको पता नहीं है कि उसके ही अंदर से वो खुशबू आ रही है जिसको वो ढूँढने की कोशिश कर रहा है। अगर वो बैठ जाए शांति से और अपने ही अंदर से वो खुशबू ले तो, क्योंकि उसे पता नहीं है कि नाभि के अंदर कस्तूरी है, ठीक है। उसी तरह आपको, आपके डीएम को नहीं पता है कि इस रिलेशनशिप की जो जड़ है वो आपके ही अंदर है। आप जब अपने ही अंदर जाएंगे तो आपको वहाँ पे रिलेशनशिप आपका मजबूत होगा, आपके जो कार्य है, आपका लाइफ पर्पस जो है वो आपको मिलेगा। क्योंकि बहुत सी रीडिंग देखी होंगी आपने कि लाइफ पर्पस के बारे में कर दो, लेकिन जो सबसे ज़्यादा जो आपका दिमाग आपको लाइफ पर्पस के बारे में आगे बताता है, वैसे तो टैरो कार्ड भी बता देते हैं कि आपको क्या वो जुड़ना चाहिए, लेकिन सबसे ज़्यादा जो मैसेज मिलते हैं आपको आपका दिमाग बता देता है, आपको बचपन से ही पता होता है कि आपको क्या करना है। क्योंकि आप जब, अब मुझे क्या था, देखिए मैं बताती हूँ, मैं जब मैं छोटी थी तो मैं किसी से भी बात करती थी तो मैं उनको उनके पेन से निकालती थी किसी भी तकलीफ़ को। कैसे निकालती थी मुझे नहीं पता था कि हीलर होते हैं या रेकी करता है कोई। उस टाइम बच्चा क्या जानेगा कि रेकी करेगा या नहीं करेगा, हीलर क्या होता है क्या जानेगा छोटा बच्चा, है ना। तो मैं उनको उनकी तकलीफ़ों से निकालती थी पहले बहुत ज़्यादा, मतलब कि किसी को चोट में देख के, दर्द में देख के तो मैं उसको ठीक करने की कोशिश किया करती थी। तो मैं वही कह रही हूँ, इंसान को पता होता है कि हमें क्या करना होगा। और इस टाइम आके मुझे पता था कि मैं टैरो करूँगी या मैं रेकी करूँगी या मैं हीलिंग कर, किया करूँगी किसी की, नहीं पता था। लेकिन अब क्लियर पता है कि मेरा काम क्या है, मुझे करना क्या है और ये कैसे हुआ है। ये जब हम अपने ही अंदर जुड़े हैं, अपने ही दिमाग के साथ जब हम जुड़ जाते हैं तो ये चीज़ें जो है सामने आना शुरू हो जाती हैं। ठीक है, तो आप भी ध्यान दीजिए कि उन बातों पे वो क्या बातें हैं। ठीक है, मैं फिर आऊँगी एक नई रीडिंग के साथ और मेरे साथ बात आप करते हैं, आपको कैसा लगता है। जब मैं आपसे बात करती हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है और पता नहीं मैं क्या-क्या बातें आपके साथ करने लग जाती हूँ। पहले मुझे आदत नहीं थी यूट्यूब पे आने की, बात करने की, लेकिन अब मुझे आपकी आदत पड़ गई है। और चाहे मुझे 11 बजे या 12 बजे भी मुझे वीडियो डालना होता है, लेकिन मैं ज़रूर डालती हूँ, ठीक है ना। और मुझे कहीं जाना भी होता है तब भी मुझे यही टेंशन लगी रहती है कि मुझे वीडियो डालना है। लेकिन ऐसा नहीं है कि जब मैं कहीं गई हुई हूँ और मुझे टैरो की ज़रूरत है, नहीं, मैं आपके लिए वैसे भी चैनलिंग कर देती हूँ। आपने मेरे पिछले वीडियो में, जब आप मेरे चैनल पे जाएंगे, चैनलिंग मैसेज देखेंगे तो वहाँ पे बिन कार्ड के रीडिंग होती है और जो कि आपके लिए ही होती है स्पेशल, और आपके साथ वो मैच भी होती है ना। तो इसको चैनलिंग कहते हैं। चैनलिंग तो कार्ड को लेके भी कहते हैं, जब कार्ड से भी हम जब चैनलिंग करते हैं ये अलग होती है, लेकिन जो बिन कार्ड की चैनलिंग होती है वो नेचुरली होती है और जो विचार हमारे दिमाग में आते रहते हैं तो उसको चैनलिंग कहते हैं। ठीक है, तो मैं फिर आऊँगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्ते।